हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं palak paneer की recipe. ये बहुत ही यम्मी टेस्टी रहती है। इसके साथ नान रोटी तो वाह, मज़ा ही आ जाता है। तो सबसे पहले अगर आपको हमारा video पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए चलते हैं palak paneer कैसे बनता है। सबसे पहले पालक को हमने चुन लिया है, अच्छे से धो लिया है। अब इसको कढ़ाई में ऐड कर देंगे। कढ़ाई में तेल नहीं ऐड करना है, सिर्फ पालक रखना है लो फ्लेम में दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद पालक ऐसे पानी भी छोड़ देगा और सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसको पालक में हम ठंडा पानी ऐड कर देंगे। कढ़ाई में मैंने तेल ऐड कर दिया है, गर्म हो रहा है, तब तक हम पनीर कट कर लेते हैं। पनीर भी हमारा कट हो गया है। अब हम इसको ऐड कर देंगे कढ़ाई में। इसको हाई फ्लेम में पकाना है, लो फ्लेम में फ्राई नहीं करना है, नहीं तो पनीर टूट जाएगा। हाई फ्लेम में पाँच मिनट के पकाएंगे तो देखिए इस तरीके से फ्राई हो जाएगा। इसी स्टेज पे हमें पनीर को निकाल लेना है। चलते हैं गरम मसाले के साइड। हमने जीरा, मिर्च, लाल मिर्च, जायफल, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची लिया है और कांदा, लहसुन, अदरक, इसको भी हम ग्राइंड कर लेंगे। अब तेल हमारा गरम है, इसमें हम तीन तेज़पत्ता डालेंगे। तेज़पत्ता को थोड़ा भुनेंगे तेल में ही ताकि उसका टेस्ट आ जाए, एक सेकंड दो सेकंड के लिए। अब हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे। मसाला हाई फ्लेम में पकाना है, लो फ्लेम में नहीं पकाना है। इसमें अब हल्दी ऐड करेंगे। पालक भी हमारा ठंडा हो गया रहेगा, अब उसको भी हम ग्राइंड कर लेंगे। हमारा पालक ग्राइंड हो गया है। अब मसाला भी हमारा पक गया है। देख रहे हैं ना तेल कैसा पूरा साइड साइड दिख रहा है। अब इसी स्टेज पे हमें पालक भी ऐड कर देना है। पालक ऐड करने के बाद इसको हाई फ्लेम में पकाना है। अगर पालक अच्छे से नहीं पके तो टेस्ट नहीं आता है। अब इसी स्टेज पे हम वटाना ऐड कर देंगे, नमक ऐड करेंगे और इसको अच्छे से पकाना है जब तक ये साइड साइड तेल ना दिखने लगे, नहीं तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं आता है। इसीलिए हमको हाई फ्लेम में पालक को अच्छे से पकाना है। इसी स्टेज पे हम पनीर ऐड कर देंगे। इसकी लुक देख रहे हैं ना, वाह, बहुत टेस्टी है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। <laughs> इसी स्टेज पे हम ये हमारा palak paneer पक गया है। अब इसको हम सर्व कर सकते हैं। प्लीज़ एक बार आप भी ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी ये palak paneer बनती है। गरम मसाले ऐड करके देसी स्टाइल में बहुत टेस्टी लगती है। इसकी लुक देख रहे हैं ना, बहुत यम्मी है। तो thanks for watching my video, please like and subscribe.